Hello friends, welcome back to GK Prince Academy. तो हम लोग बात कर रहे थे वीडियो री एग्जाम्स के रीजनिंग के के बारे में और उसमें हम लोग चैप्टर वाइज देख रहे थे, ठीक है। और इसमें अगर हम बात करें तो चैप्टर नंबर फोर तक जो है इसमें हो चुका है। अब अगर इसमें देखते हैं तो रिलेशनशिप एंड एनोलॉजी टेस्ट हो गया है, series completion test, differences, coding and decoding ये हो चुका है। आज का ये वीडियो होगा डायरेक्शन सेंस टेस्ट, ठीक है, दिशा ज्ञान परीक्षण से संबंध होगा, जो कि यूट्यूब के बुक से लिया गया है और चैप्टर वाइज चल रहा है। इसमें सारे चैप्टर एक एक करके इस तरीके से देख रहे हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले इसका प्लेलिस्ट बना दिया तो आप लोग प्लेलिस्ट पर जाकर इसके और अन्य वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। और यह इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देख दूंगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। <clears throat> तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में अपने दोस्तों में शेयर भी करें और वीडियो को लाइक करिएगा। पहला अगर क्वेश्चन देखते हैं तो इसमें देखिए दिया गया है कि दी गई जानकारी का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दें, ठीक है। इंग्लिश में लिखा हुआ है, इसके बाद हिंदी में लिखा हुआ है। देखिए इसमें लिखा हुआ है कि शिखर 18 किलोमीटर पूर्व की ओर चला, ठीक है। इसके बाद इसमें लिखा हुआ है कि फिर उसने एक दायां मोड़ लिया, यानी कि राइट मोड़ लिया, और इसके बाद इसमें लिखा है कि फिर इसके बाद दायां मोड़ लेकर 20 किलोमीटर चला, फिर उसने बायां मोड़ लिया और 25 किलोमीटर चला, फिर उसने एक बायां मोड़ और लिया और फिर 20 किलोमीटर चला, फिर उसने एक दायां मोड़ लिया और 10 किलोमीटर चला, फिर उसने एक बायां मोड़ लिया और 24 किलोमीटर चला, अंत में उसने एक बायां मोड़ लिया और 25 किलोमीटर चला। हमें बताना है कि वो अंत में किस दिशा में बढ़ रहा था, ठीक है। देखिए इतने सारे चीज़ें लिखी हुई हैं तो आपको इसमें बनाना पड़ेगा एक फिगर, और फिगर से इसको कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप इसमें ये जानिए कि जो पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण पेपर में कैसे होता है। तो मान लीजिए कोई पेपर है और पेपर में जो इस तरीके से मानिए ये आप एक जो है रेखा खींचेंगे तो ये ऊपर का जो ये होता है चिन्ह, ये क्या होता है, इसको हम उत्तर मानते हैं हमेशा, ठीक है, उत्तर दिशा, नॉर्थ दिशा। अब इसके जो है अपोजिट कौन सा दिशा हो जाएगा, इसके अपोजिट जो होगा वो दिशा हो जाएगा दक्षिण दिशा, ठीक है। इसके इधर राइट साइड में कौन सा दिशा हो जाएगा, ये पूर्व दिशा, और इसके जो है अपोजिट हो जाएगा पश्चिम दिशा। तो इस तरीके से हम पेपर में मानते हैं कि इधर जो जाएगा वो पूर्व, इधर जो जाएगा वो उत्तर, इधर जो आएगा वो पश्चिम और इधर जो आएगा वो दक्षिण आएगा, ठीक है, अपने बिंदु से। तो ये चीज़ें हो गई, ये जानना ज़रूरी है इसमें। अब अगर इसको आपको पता है ये पेपर में, ठीक है, पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, तो आप इस क्वेश्चन को जो है इनके सभी क्वेश्चन को दिशा ज्ञान परीक्षण में आसानी से कर सकते हैं। अब इसमें हम देखते हैं किस तरीके देखिए सॉल्यूशन लिया गया है। अब देखिए ये यही चीज़ बनाया गया है फिर, ठीक है। ये हो गया ईस्ट यानी कि पूर्व दिशा, ये नॉर्थ यानी कि उत्तर दिशा, ये पश्चिम दिशा यानी वेस्ट, और ये साउथ दिशा यानी कि ये दक्षिण हो गई। तो इस तरीके से इसमें हो गया, यानी कि इधर को जाएगा तो पूरब, और फिर इधर को जाएगा तो उत्तर, इधर को आएगा तो पश्चिम, इधर को आएगा तो दक्षिण। देखिए अब वो कह रहा है कि शिखर जो है चलने का क्रम, अगर मान लीजिए शिखर यहाँ पर है तो यहाँ से 18 किलोमीटर पूरब की ओर चला, तो यहाँ से चला यानी कि इधर जाएगा पूरब की ओर, तो ये 18 किलोमीटर चला। इसके बाद कहता है यहाँ पर जब पहुँच गया शिखर, तब वो कह रहा है कि फिर उसने एक दायां मोड़ लिया यानी कि राइट साइड। तो अब यहाँ पे आपने आपको खड़ा करिए और देखिए राइट साइड क्या होगा, तो राइट साइड इधर वाला होगा आपका, ठीक है, और लेफ्ट साइड इधर वाला होगा। तो राइट साइड मुड़ जाएंगे और 20 किलोमीटर गया, ठीक है, तो 20 किलोमीटर चला दिया, ये 20 किलोमीटर यहाँ पहुँच गया शिखर। फिर क्वेश्चन कह रहा है कि फिर उसने बायां मोड़ लिया और 25 किलोमीटर चला। अब यहाँ पे जब आप खड़े हैं तब आप देखते हैं राइट साइड आपका ये हो जाएगा और ये लेफ्ट साइड ये हो जाएगा, बायां मोड़ ये हो जाएगा। तो आप 25 किलोमीटर इधर चलेंगे तो यहाँ पर पहुँच जाएंगे, यानी कि शिखर यहाँ पर पहुँच गया है बायां मोड़ लेकर। फिर इसके बाद अब क्वेश्चन देखते हैं, तो फिर कह रहा है कि उसने एक बायां मोड़ फिर लिया और 20 किलोमीटर चला, यानी कि यहाँ अब जब आप इस तरीके से खड़े हैं तो आपका दायां ये हो जाएगा और बायां इसका जो है लेफ्ट साइड ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये 20 किलोमीटर जा रहा है तो यहाँ पर पहुँच जाएगा। अब यहाँ पर पहुँचने के बाद अब कह रहा है कि फिर उसने एक दायां मोड़ लिया यानी कि राइट साइड मुड़ा, तो यहाँ पे जब आप खड़े होंगे या शिखर को खड़े आएंगे अपने आप को खड़ा करेंगे तो ये लेफ्ट हो जाएगा और ये आपका हो जाएगा राइट, ठीक है। तो राइट में चला फिर 10 किलोमीटर यहाँ पर पहुँच गया। इसके बाद कह रहा है कि फिर उसने एक बायां मोड़ लिया, तो यहाँ से फिर बायां मोड़ गया और 24 किलोमीटर चला, तो यहाँ से 24 किलोमीटर चला के यहाँ पहुँच पहुँच गया। इसके बाद फिर कह रहा है कि उसने फिर बायां मोड़ लिया यानी कि अब इधर फिर मुड़ेगा और इधर मुड़ के वो 35 किलोमीटर चला यानी कि यहाँ पर ये पहुँच गया। अब वो कह रहा है क्वेश्चन कि अंत में वो किस दिशा में बढ़ रहा था, यानी कि यहाँ पर जब पहुँच गया और इधर को जा रहा है, इधर को ही जा रहा है, तो अंत में किस दिशा में जा रहा है, तो इधर को जाने को क्या कहते हैं, पश्चिम कहते हैं। तो यानी कि ये पश्चिम दिशा की ओर जा रहा है, ठीक है। तो अंत में किस दिशा में जा रहा है, पश्चिम दिशा में जा रहा है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को ऐसे लगाया जाता है। इसमें सिर्फ दिशा ज्ञान पूछा गया था, दिशा किस, कौन सा दिशा इसका निकल के आएगा, पश्चिम दिशा। आपका आंसर इसमें जो होगा वो बी पार्ट सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इसी से ऐसे दिया गया है, जानकारी को पढ़ना, इसके बाद उसका आंसर देना है। अब देखिए क्वेश्चन दिया गया है कि बैंक से शुरू करने के बाद महेश दक्षिण की ओर कुछ मीटर की दूरी तक चला, ठीक है। इसके बाद कह रहा है कि फिर उसने दायां बायां मोड़ लिया और फिर 20 किलोमीटर गया, सॉरी 20 मीटर गया, फिर दायां मोड़ लिया और 25 मीटर चला। अंत में उसने फिर एक बायां मोड़ लिया और 55 मीटर चलकर अपने कार्यालय पहुंचा। अंत में वो किस दिशा में बढ़ रहा था, इसमें भी दिशा ही पूछा गया है। चलिए इसका भी ग्राफ से समझते हैं। देखिए ये जरूर आपको एक पॉइंट करना है कि इधर जो जाएगा वो पूरब जाएगा, इधर उत्तर जाएगा, इधर जो है जो एरो जो ऊपर की तरफ होता है ये उत्तर का साइन होता है, मतलब उत्तर की तरफ का साइन होता है। इधर जो जाता है वो साउथ की तरफ यानी कि दक्षिण की तरफ, पूरब के जस्ट अपोजिट पश्चिम होता है। तो बैंक के चलने क्रम मान लीजिए बैंक यहाँ पर है, बैंक से चला शुरू करता है महेश दक्षिण की ओर, तो यहाँ से दक्षिण की तरफ इधर हो जाएगा, हो जाएगा, ठीक है। तो दक्षिण की ओर चला, कुछ मीटर चला, इसके बाद क्या कह रहा है कि उसने बायां मुड़ा, तो यहाँ पर अगर खड़े हैं तो दायां आपका ये दायां साइड होगा और ये होगा बायां साइड, तो यहाँ से बायां मुड़ जाइए, इधर मुड़े और फिर बीस मीटर गए, बीस मीटर से फिर यहाँ पर जब पहुँचे तब फिर उस जो है दायां मोड़ लिया, यानी कि यहाँ से दायां मोड़ लेंगे तो अब जब आपका मुंह इधर है पूरब की ओर तो आपका दायां किधर हो जाएगा, साउथ की ओर हो जाएगा, हो जाएगा। तो इधर चला पच्चीस मीटर, तो पच्चीस मीटर फिर चला देंगे इधर। अंत में कह रहा है कि बायां मोड़ लिया, तो यहाँ से बायां मोड़ लेकर पचास पचपन मीटर चला, तो इस पूरब की दिशा में फिर हो जाएगा, ठीक है, और कार्यालय पहुँच गया। तो पूछा गया है कि अंत में वो किस दिशा में बढ़ रहा था, तो इधर जा रहा था यानी कि पूरब दिशा में बढ़ रहा था, तो आपका आंसर इसमें जो हो जाएगा वो पूरब हो जाएगा, जो कि ए पार्ट में लिखा हुआ है। इस टाइप के क्वेश्चन को ऐसे लगाया जाता है, बहुत ईजी है, समझ जाएंगे तो बहुत ही जल्दी जो प्रैक्टिस जब कर लेंगे, इसमें जितने भी क्वेश्चन लगभग सिक्सटी क्वेश्चन दिया गया है, सिक्सटी क्वेश्चन को देख लेंगे और सारे क्वेश्चन आए हुए पेपर्स में से हैं, ठीक है। तो इम्पॉर्टेंट है, वीडियो के एंड तक देखना, तभी इसका फ़ायदा जो भरपूर एग्जाम में मिल पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन नंबर तीसरा भी है, जो कि ये UPSSC JE में पूछा गया है कि बैंक बैंक से शुरू करने के बाद महेश दक्षिण की ओर कुछ मीटर दूरी तक चला, फिर उसने एक बायां मोड़ लिया बीस मीटर चला, फिर उसने दायां मोड़ लिया पच्चीस मीटर चला, अंत में उसने एक बायां मोड़ लेकर पचपन मीटर चलकर कार्यालय पहुंच गया, ठीक है। फिर पूछा गया था कि बैंक और का, उनके कार्यालय के बीच की हवाई दूरी एक सौ पच्चीस मीटर है, तो पूछा क्या गया था, बैंक शुरू में बैंक से दक्षिण की ओर कितनी दूरी पर चला था, यानी कि जो शुरुआत में कहा गया कि बैंक दक्षिण की ओर कुछ मीटर दूरी चला, तो ये मीटर बताना है कि कितनी मीटर दूरी चला, ठीक है। इसके पहले वाले क्वेश्चन में सेम क्वेश्चन था, बस उसमें यह दिशा पूछा गया था कि किस दिशा में अंत में जा रहा था, लेकिन इसमें दूरी पूछ ली गई है कि जो शुरुआत में जो कुछ दूर चला था महेश वो कि, कितना मीटर चला था, ठीक है। देखिए इसको भी देखते हैं, देखिए पहले इसको चलाते हैं। तो मान लीजिए महेश यहाँ पर यहाँ से चला बैंक से दक्षिण की ओर कुछ दूरी, मान लेते हैं एक्स मीटर चला तो एक्स लिख देते हैं। फिर इसके बाद बायां मुड़ा और बीस मीटर चला तो यह बीस मीटर चलेगा, फिर दायां मुड़ा इस तरीके से पच्चीस मीटर और इसके बाद बायां मुड़कर पचपन मीटर चला तो यहाँ पर पहुँच गया कार्यालय पर, ठीक है। अब कह रहा है कि बैंक और कार्यालय के बीच की दूरी जो है वो एक सौ पच्चीस मीटर है, ये हो गया एक सौ पच्चीस मीटर। अब इसमें बता रहा है कि हमें ये वाली दूरी पता करनी है एक्स वाली, तो देखिए इसको अगर हम ऐसे बढ़ा देते हैं तो ये देखिए पच्चीस चला था तो इधर भी पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। इसको ऐसे बढ़ा देंगे तो ये ऊपर वाला बीस है क्यों, तो ये भी बीस हो जाएगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर हम इसको मान लेते हैं बिंदु ये है, ठीक है, इसको मान लेते हैं बिंदु बी है, इसको मान लेते हैं बिंदु सी, तो इसमें हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे तो ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर बराबर ए सी का स्क्वायर, ये हो जाएगा फार्मूला, ठीक है। तो ए सी बराबर एक सौ पच्चीस है तो एक सौ पच्चीस का स्क्वायर प्लस बी सी बराबर है पचहत्तर, पचपन ये प्लस बीस ये, तो पचपन और प्लस कर देंगे तो पचहत्तर आ जाएगा, पचपन और प्लस बीस कर देंगे तो पचहत्तर आ जाएगा, पचहत्तर का स्क्वायर कर देंगे।
और प्लस ए बी का स्क्वायर हो जाएगा पच्चीस प्लस एक्स मीटर, तो पच्चीस प्लस एक्स का होल स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। इस तरीके से पाइथागोरस प्रमेय होता है। सॉल्व करेंगे तो 125 का स्क्वायर जो होता है वो होता है पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस और पचहत्तर का स्क्वायर जो होता है वो होता है पाँच हज़ार छः सौ पच्चीस। लेकिन इसको हम बराबर के इधर लाएंगे, पक्षांतर करेंगे तो ये माइनस में आएगा क्योंकि यहाँ पे प्लस में है, और इधर पच्चीस प्लस एक्स का होल स्क्वायर लिख देंगे सेंटर। इसको अगर हम घटाते हैं तो ये आता है आपका दस हज़ार, पच्चीस प्लस एक्स का रूट लेंगे तो यहाँ पे रूट दस हज़ार हो जाएगा, ठीक है। तो एक्स प्लस पच्चीस बराबर सौ आ जाएगा, सौ का ये वर्ग लिखा हुआ दस हज़ार। यहाँ से हम फिर पच्चीस को पक्षांतर करेंगे तो सौ माइनस पच्चीस हो जाएगा और एक्स का मान आ जाएगा पचहत्तर मीटर। तो बैंक शुरू में बैंक सॉरी महेश शुरू में बैंक से दक्षिण की ओर जो चला था कुछ दूर, वो पचहत्तर मीटर दूर चला था, तो आपका आंसर इसमें जो हो जाएगा वो डी पार्ट हो जाएगा पचहत्तर मीटर, ठीक है। इस तरीके से निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, सीमा ने अपने कार्यालय से पश्चिम की ओर चलना शुरू किया और फिर अपने घर तक पहुंचने के लिए एक दायां मोड़ और एक बायां मोड़ और एक दायां मोड़, ठीक है, लिया। सीमा अपने कार्यालय से चलना शुरू करते समय किस दिशा में मुखरित थी, ठीक है, कौन सी दिशा में चली थी ये बताना है। अब देखते हैं इसके चलने का क्रम। सीमा अपने कार्यालय से चली, ठीक है, इसके बाद दायां मोड़ लिया, फिर बायां मोड़ लिया, फिर दायां मोड़ लिया और घर पहुंच गई, ठीक है। अब स्पष्ट है कि सीमा कार्यालय से चलना शुरू करते समय पश्चिम दिशा से मुखरित थी, ठीक है, यानी कि यहाँ से चली थी तो इस तरीके से यहाँ पे चली तो पश्चिम दिशा ये होगा, पश्चिम की ओर जाएंगे तो आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा, बी पार्ट हो जाएगा, पश्चिम दिशा, वेस्ट साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसमें भी दिशा ही ज्ञान बताना है। देखिए क्वेश्चन देखते हैं तो शिखर 18 किलोमीटर पूर्व में चला, फिर उसने एक दायां मोड़ लिया, फिर 20 किलोमीटर, फिर उसने बायां मोड़ लिया, फिर 25 किलोमीटर, फिर उसने, ये पहला वाला क्वेश्चन है, ठीक है, अंत में उसने बायां लिया और 35 किलोमीटर चला। अब इसमें यह पूछा गया कि वो अपने शुरुआती बिंदु से कितनी दूर था, लेकिन पहले वाले क्वेश्चन में सिर्फ दिशा पूछा गया कि अंत में वो किस दिशा में चल रहा था ये पूछा गया था, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है, इसमें शुरुआती बिंदु से दूरी पूछी गई। तो चलाते हैं पहले शिखर को। शिखर अगर मान लेते हैं चलता है, ठीक है, वो वो बिंदु से 18 किलोमीटर चला, इसके बाद बोल रहा दाएं मोड़ा तो दाएं मोड़ के 20 किलोमीटर, फिर बाएं मोड़ा 25 किलोमीटर, फिर बाएं मोड़ा बीस तीस किलोमीटर, इसके बाद फिर सॉरी बीस किलोमीटर, फिर दाएं मोड़ा 10 किलोमीटर और इसके बाद फिर बाएं मुड़ के 24 किलोमीटर चला, ठीक है। फिर अगर हम बात करें तो ये चौबीस किलोमीटर सॉरी चौबीस किलोमीटर चला, फिर इसके बाद ये बायां मुड़ता है और पैंतीस किलोमीटर चलता है, ठीक है, बायां मुड़ता है और पैंतीस किलोमीटर चलता है, ठीक है। तो यहाँ पे पहुँच गया। अब यहाँ से यहाँ की जो दूरी है ये बताना है, यानी कि पी ओ ओ पी की दूरी हमें बताना है। तो कैसे लगाएंगे, शिखर की शुरुआत से बिंदु की दूरी, ये दूरी हमें बताना है, ये दूरी पता है, इसको हम मिला देंगे तो ये कितना हो जाएगा चौबीस, क्योंकि इधर चौबीस चला है तो इधर भी चौबीस हो जाएगा। तो ये पता हो गया, ये पता हो गया, और ये समकोण बना रहा है तो हमें ये पाइथागोरस प्रमेय फिर इसमें भी लगाएंगे तो ये ओ पी का मान पता हो जाएगा, ठीक है।
तो यहाँ पे हम 18 का स्क्वायर प्लस 24 का स्क्वायर बराबर ओपी का स्क्वायर कर देंगे तो 18 का स्क्वायर 324 प्लस 24 का स्क्वायर 576, दोनों को जोड़ेंगे 900 आएगा। 900 का अगर हम वर्ग लेते हैं वर्गमूल तो आता है 30 किलोमीटर, तो ओपी का मान इसमें हो जाएगा 30 किलोमीटर, ठीक है। तो इस तरीके से लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो सुमन अपने घर से निकली, बाएं मुड़ी उत्तर की ओर 300 मीटर चली और महात्मा गांधी जंक्शन पहुंच गई। वहां से वो दाएं मुड़ी और एक बीमार मित्र से मिलने के लिए 500 मीटर चलकर अस्पताल पहुंची। उसके बाद वहां दाएं मुड़कर एक सुपरमार्केट में गई। सुपरमार्केट से खरीदारी करने के बाद वो सीधे अपने घर चली गई। महात्मा गांधी जंक्शन से अस्पताल की सड़क की किस दिशा में जाती है बताना, ठीक है। महात्मा गांधी जंक्शन से अस्पताल तक की सड़क जो है किस दिशा में जाती है ये बताना। चलिए इसको भी देखते हैं। अब इसमें अगर हम बात करेंगे तो देखिए सुमन का गमन पथ जो है निम्नवत है, देखते हैं किस तरीके से बनाया गया है। मान लीजिए सुमन का यहाँ घर है, यहाँ से चली, फिर बाएं मुड़ी 300 मीटर चली तो ये महात्मा गांधी जंक्शन पहुँच गया। यहाँ से फिर जो है 500 मीटर चली तो अस्पताल पहुँच गई, अस्पताल से फिर बाएं मुड़कर दाएं मुड़कर सुपर मार्केट पहुँच गई, ठीक है। अब यहाँ पे बताना है कि जो है अस्पताल जो है वो महात्मा गांधी जंक्शन से किस दिशा में, तो यहाँ से देखिए महात्मा गांधी जंक्शन से अस्पताल तक की सड़क जो है पश्चिम से पूर्व की ओर दिशा में जाती है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, पश्चिम से पूर्व की ओर, ठीक है, पश्चिम से पूर्व की ओर, जो कि इसमें अगर देखा जाए तो डी पार्ट में दिया गया है। तो इस टाइप का क्वेश्चन ही बनाते हैं, ठीक है। अब देखिए इसमें एक चित्र दिया गया था, ये जूनियर असिस्टेंट के पेपर में आया था। ये चित्र दिया गया था, इसमें नाम को लिखा गया है, नाम शायद इसमें ढंग से दिखाई नहीं दे रहा है। ये मार्केट लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे कोई पार्क है और ये प्लेग्राउंड है, ये भी पार्क लिखा हुआ है। और इसके बाद ये कोई स्कूल है, ठीक है, ये टेंपल लिखा हुआ है। और तो ये कुछ चीज़ें दिख रही हैं लेकिन बहुत सारी चीज़ें नहीं दिख रही, ठीक है। ये टाउन रोड ये लिखा हुआ है, टाउन टाउन रोड। तो इसमें इसी को चित्र को देख के हमें जो है क्वेश्चन का आंसर देना था। अब इसको हम पढ़ते हैं। देखिए टाउन रोड और मून ड्राइव के चौराहे पर एक व्यक्ति खड़ा है, वो मून ड्राइव के उत्तर की ओर ड्राइव करता है, दूसरी सड़क में आने पर बाईं ओर जाता है और फिर उस सड़क पर आने वाली पहली सड़क पर बाईं ओर जाता है, फिर वो उस आने वाली दूसरी सड़क पर पूर्व की दिशा ओर ड्राइव करता है और पहली सड़क पर दाहिने मुड़ जाता है, फिर अपने आने वाली सड़क पर पश्चिम की ओर ड्राइव करता है और अंत में पहले आने वाली सड़क पर चौराहे पर रुकता है। कौन सा स्थान उसकी नई स्थिति का सबसे निकट है ये बताना है। अब इस चित्र में देखेंगे तो यह स्पष्ट रूप से इसमें कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, ये बुक में भी इसी तरीके से लिखा था, ठीक है। तो अगर हम इसमें आंसर की बात करेंगे तो इसका आंसर देखिए बी पार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ये दिखाई देता खेल का मैदान के पास में है लेकिन दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए कि इसके कारण इसको है आप आंसर देख लीजिए। इसका क्वेश्चन कहीं रियल में मिलेगा तो आप वहाँ से देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति केली स्ट्रीट पर खड़ा और उसके बाईं ओर एक शॉपिंग मॉल है, उसकी स्थिति के संदर्भ में जे कहाँ है, ठीक है। अब ये भी एक चित्र के अनुसार ही है, जे का जे पूछा गया इसमें, देखिए जे कहाँ है तो ये है शॉपिंग मॉल, ठीक है। अब इसमें अगर हम देखेंगे तो ये यहाँ पे मान लीजिए खड़ा, इसके विपरीत में ये है और ये पूछा गया कि जे कहाँ है, तो जे की अगर हम बात करें तो चित्रानुसार यदि एक केली स्ट्रीट पर खड़ा है व्यक्ति और उसके बाएं और, और अर्थात पूर्व दिशा में शॉपिंग मॉल है तो व्यक्ति का मुंह दक्षिण दिशा में होगा और इस संदर्भ में जे का स्थान व्यक्ति के दाईं ओर होगा, ठीक है। तो जे का स्थान कैसे हो, व्यक्ति के दाईं ओर होगा, तो आपका आंसर इसमें जो होगा वो डी पार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तो गांव पी गांव क्यू के पूर्व में है, गांव आर गांव पी के उत्तर में है, गांव एस गांव गांव आर के जो है पश्चिम में है, तो गांव एस गांव पी किस दिशा में है ये बताना है, ठीक है। देखिए अब इसमें अगर देखते हैं चित्र से, तो इसमें जो दिया गया है गांव की चित्र की अगर हम बात करेंगे तो देखिए इसमें दिया गया है गांव पी गांव क्यू के पूर्व में है, ठीक है। तो गांव पी मान लीजिए ये है, गांव पी के पूर्व में जो है गांव क्यू है, तो यहाँ पे गांव क्यू है, तो इसके पूर्व में ये पूर्व दिशा होगी तो पी है, ठीक है। इसके बाद कहा गया कि गांव आर जो है वो पी के पी के किधर है, उत्तर है, तो पी यहाँ पर है तो पी के उत्तर ये हो गया, तो यहाँ पे मान लीजिए आर हो गया, ठीक है। पी के उत्तर आर में है तो ये हो गया। इसके बाद कहा गया है कि एस गांव जो है वो आर के पश्चिम में है, तो आर यहाँ पर है तो इसका पश्चिम ये हो गया, ठीक है, उत्तर ये हो गया, पूरब ये हो गया, तो पश्चिम दिशा में एस है यानी कि एस यहाँ पर हो गया। अब पूछ रहा है कि एस गांव जो है वो गांव पी की किस दिशा की ओर है, यानी कि इसका इसका संबंध पूछ रहा है, जो एस गांव ये है और पी यहाँ पर है, इसका किस दिशा में है। तो अगर हम इसमें देखते हैं तो देखिए ये कहाँ पर है, तो ये है उत्तर और पश्चिम के कोने पर, तो इसको हम क्या कहेंगे, गांव पी के उत्तर पश्चिम दिशा में है, ठीक है, उत्तर पश्चिम दिशा में गांव एस रखा हुआ है। तो आपका आंसर इसमें क्या हो जाएगा, सी पार्ट, गांव के उत्तर पश्चिम दिशा में ऐसा है, ठीक है, गांव पी के उत्तर पश्चिम दिशा में गांव ऐसा है। तो ये इस तरीके से निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीपक के ऑफिस जाने के लिए अपने घर से निकलकर चार किलोमीटर पूरब की ओर चलता है, फिर बाएं मुड़कर तीन किलोमीटर चलता है। उसकी बहन दीपिका का, कॉलेज में जाने के लिए उसी के घर से निकलकर सोलह किलोमीटर पूरब की ओर चलती है, फिर बाएं मुड़कर आठ किलोमीटर चलती है। ऑफिस और कॉलेज के मध्य न्यूनतम दूरी बताना है। चित्र बनाते हैं पहले, चित्र बगैर बनाए इसका क्वेश्चन नहीं हो पाएगा, तो चित्र तो ज़रूर बना बनाना पड़ेगा, ठीक है। अब चित्र में अगर हम देखते हैं तो देखिए इसमें यहाँ पे कॉलेज दिखाया गया, ऑफिस। अब एक एक करके देखते हैं। दीपक ऑफिस जाने के लिए अपने घर से निकलकर चार किलोमीटर पूरब की ओर चलता है। तो मान लीजिए दीपक यहाँ से चलता है चार किलोमीटर पूरब चला, ठीक है। इसके बाद ये फिर बाएं मुड़ता है, यहाँ से बाएं मुड़ेगा यानी कि इधर मुड़ेगा, और ये बाएं मुड़कर चलता है तीन किलोमीटर, तो ए पर पहुँच जाता है, ठीक है। अब अब इसके बाद उसकी बहन दीपिका कॉलेज जाने के लिए उसी घर से निकलकर सोलह किलोमीटर पूरब की ओर जाती है, यानी यहाँ तक चार हो गया, तो दीपिका आगे इधर पूरब की ओर बारह किलोमीटर और चली, ठीक है, पूरब की ओर चलती है, फिर बाएं मुड़कर आठ किलोमीटर चलती है, यहाँ से फिर बाएं मुड़ती है और आठ किलोमीटर चलती है, ठीक है। तो यहाँ पे कॉलेज मिल जाता है। अब पूछ रहा है जो ऑफिस है, यहाँ पे ए बिंदु पर जो ऑफिस है, ऑफिस और कॉलेज के मध्य की ये न्यूनतम दूरी पूछा गया कि क्या होगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ से अगर हम इसको मिलाते हैं तो ये बारह किलोमीटर होगा, क्योंकि यहाँ से इधर ये दूरी बारह किलोमीटर है तो ये बारह ये भी हो जाएगा, और ये है पाँच, ठीक है, क्योंकि तीन इधर होगा पाँच उधर होगा, क्योंकि यह तीन है, ए और सी का मान तीन है तो ये इधर ई और डी का मान भी तीन हो जाएगा, तो ऊपर पाँच बचेगा, बी और ई का मान पाँच हो गया। अब एक समकोण त्रिभुज ये बना रहा है, कौन, बी ई और ए, ये समकोण त्रिभुज है। इसमें हमें निकालना किसका है, ए और बी का, ए बी का मान निकालना, तो यहाँ पे निकाल देंगे पाइथागोरस प्रमेय लगा के, पाइथागोरस प्रमेय लगा के हम जो है इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। पाइथागोरस प्रमेय अगर हम लगाएंगे तो यहाँ से ए बी का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, प्लस बराबर ए बी का स्क्वायर बराबर बी ई का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस जो है ए ई का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ए बी का स्क्वायर हमें पता करना है, बी ई हमें पता है पाँच है, पाँच का स्क्वायर पच्चीस प्लस ए ई का मान बारह है, बारह बराबर एक सौ चौवालीस, इस तरीके से एक सौ चौवालीस और पच्चीस एक सौ उनहत्तर हो जाएगा। और एक सौ उनहत्तर जो होता है ये किसका वर्गमूल होता है, ये तेरह का वर्ग होता है, ठीक है। तो आपका आंसर जो ए बी का मान आएगा वो तेरह किलोमीटर हो जाएगा। तो इस तरीके से इसमें लगाते हैं। अब आप इसमें देख भी सकते हैं, ये देखिए लगाया गया है बाद में पाइथागोरस ही प्रमेय और इसको सॉल्व करके तेरह किलोमीटर लाया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है, सोनम और शीतल एक ही ऑफिस से निकलकर अपने अपने घरों की ओर चलती हैं। सोनम उत्तर दिशा की ओर बारह किलोमीटर चलती है और फिर दाएं मुड़कर पाँच किलोमीटर चलती है और अपने घर पहुंच जाती है। शीतल बारह किलोमीटर तक दक्षिण की ओर जाती है लेकिन बाईं ओर मुड़ जाती है और अपने घर पर पहुंचने के लिए पंद्रह किलोमीटर की दूरी तय करती है। उनके घरों के मध्य न्यूनतम दूरी क्या होगी? देखिए इसको भी बनाते हैं पहले चित्र। अब इसमें अगर हम देखते हैं सोनम और शीतल के बीच चलने का क्रम, ठीक है, तो पहले लिखा हुआ कि अपने घरों की ओर चलते हैं, सोनम उत्तर की ओर बारह किलोमीटर चलती है, ठीक है। यानी कि अगर हम बात करें ये ऑफिस है, ये उत्तर की ओर बारह किलोमीटर गई सोनम तो बी पर पहुंची और इसके बाद कहा गया है कि फिर दाएं मुड़कर पाँच किलोमीटर चलती है, यानी यहाँ पे दाएं मुड़ी और पाँच किलोमीटर गई तो सी पर पहुंच गई सोनम और ये सोनम का घर हो गया सी पॉइंट। इसके बाद बोला है कि शीतल जो है बारह किलोमीटर दक्षिण की ओर, यानी कि यहाँ से बारह किलोमीटर दक्षिण की ओर जाती है ऑफिस से शीतल, फिर एफ पर पहुँचती है शीतल और इसके बाद वो दक्षिण की ओर जाती है और लेकिन बाईं मुड़ जाती है और अपने घर तक पहुँचने के लिए पंद्रह किलोमीटर चलती है, यानी कि यहाँ से चलती है फिर ये पंद्रह किलोमीटर और डी और यहाँ पर पहुँच जाती है, ठीक है। शीतल का घर हो गया, ये टोटल पंद्रह किलोमीटर दूरी हो गई। अब कह रहा कि उनके घरों के मध्य न्यूनतम दूरी, यानी कि सी का घर यहाँ है, डी का घर यहाँ पर है, सोनम का घर यहाँ है, शीतल का यहाँ है, तो ये दूरी हमें बताना है न्यूनतम दूरी, ठीक है, इनके बीच का। तो यहाँ से हम एक पहले लाइन खींचेंगे, इसकी कुल लंबाई कितनी हो जाएगी, तो बारह ये बारह ये चौबीस हो जाएगा, ठीक है। इसकी लंबाई की अगर हम बात करेंगे तो देखिए ये पाँच है, पाँच यहाँ निकाल देंगे पंद्रह में से तो ये दस बचेगा, ये समकोण बन रहा है। तो यहाँ से अब हम सी डी का मान निकाल सकते हैं, ठीक है। क्यों, पाइथागोरस लगाएंगे तो सी डी का स्क्वायर बराबर हो जाएगा सी सी ई का स्क्वायर, ठीक है, सी ई का स्क्वायर प्लस ई डी का स्क्वायर हो जाएगा। यहाँ से सी ई का स्क्वायर चौबीस का स्क्वायर हो जाएगा प्लस ई डी का स्क्वायर दस का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। चौबीस का स्क्वायर पाँच सौ छिहत्तर होता है, पाँच सौ छिहत्तर और प्लस दस का स्क्वायर सौ होता है, दोनों को जोड़ेंगे तो हो जाएगा छः सौ छिहत्तर। इसका अगर हम वर्गमूल लेंगे तो आ जाएगा छब्बीस किलोमीटर। तो आपका राइट आंसर क्या आ जाएगा, छब्बीस किलोमीटर, ठीक है। कितनी दूरी इनके घरों के बीच, तो छब्बीस किलोमीटर दूरी होगी। तो आपका आंसर इसमें जो हो जाएगा वो सी पार्ट हो जाएगा। इस तरीके से इसमें क्वेश्चन को किया जाता है।
अगला प्रश्न देखते हैं। राज हर दिन जो है सुबह की सैर के लिए जाता है, वो अपने घर से पंद्रह किलो पंद्रह मीटर उत्तर की ओर जाता है और दाएं मुड़ता है, फिर सत्ताईस मीटर चलता है, फिर बाएं मुड़ दाएं मुड़ता है, पैंतालीस मीटर जाता है, फिर बाएं मुड़ता है, पाँच मीटर चलकर एक पार्क पहुंचता है। पार्क उसके घर से किस दिशा में है? अब दिशा ही बताना है इसमें। देखिए तो चला देते हैं। अब इसमें अगर हम देखते हैं, राज हर हर दिन सुबह सैर के लिए जाता है, वो अपने घर से पंद्रह मीटर चलता है। यहाँ पर मान लीजिए घर है, उत्तर जाता है पंद्रह मीटर, फिर फिर वो मुड़ता है दाएँ, तो दाएँ मोड़ के सत्ताईस मीटर जाता है, सत्ताईस मीटर चला देंगे। फिर मुड़ता है दाएँ और यहाँ से मुड़कर वो पैंतालीस मीटर चलता है, तो इस तरीके से चला देंगे। फिर मुड़ता है बाएँ और पाँच मीटर चलकर पार्क में पहुँच जाता है, ठीक है। तो एक पार्क तक पहुँचता है, इसके बाद पार्क और उसके घर से किस दिशा में है, तो पार्क जो है उसके घर से दक्षिण पूर्व दिशा में होगा, ठीक है। यहाँ इसका घर है, यहाँ से अगर देखेंगे तो इस तरीके से, तो यहाँ पे कौन सा दक्षिण पूर्व दिशा आएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे तो ये पूरब हो जाएगा, यहाँ पे देखेंगे तो ये दक्षिण हो जाएगा, और इसके बीच, इन दोनों के बीच में जो ये होगा ये दक्षिण पूर्व हो जाएगा। तो आपका आंसर इसमें दक्षिण पूर्व दिशा हो जाएगी और आंसर आपका इसमें बी पार्ट सही हो जाएगा। इस तरीके से इसको लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राधा विद्यालय जाने के लिए सुबह अपने घर से निकली, चार किलोमीटर पूरब की ओर चली, फिर वह नब्बे डिग्री वामावर्त घूमी, ठीक है, और इसके बाद तीन किलोमीटर चलकर अपने विद्यालय पहुंची और उसी दिन सुबह उसी के घर से उसका भाई रमन निकला और छः किलोमीटर दक्षिण की ओर गया, फिर वो दाएं मुड़कर आठ किलोमीटर चलकर अपने कॉलेज पहुंचा। अब इसमें बताना कि राधा के विद्यालय राधा के विद्यालय और रमन के कॉलेज के बीच की न्यूनतम दूरी क्या है। इसको भी हम चित्र बनाएंगे। देखिए चित्र, राधा का विद्यालय, अगर हम बात करते हैं यहाँ से, तो राधा अपने विद्यालय जाने के लिए सुबह अपने घर से निकली और वो चार किलोमीटर पूरब की ओर चली। मान लीजिए यहाँ से चलती है, चार किलोमीटर पूरब की ओर चली तो ए स्थान पर पहुँच गई। अब यहाँ से क्या जा रहा है, का, क्या कहा जा रहा है कि वो नब्बे डिग्री वामावर्त घूमी। वामावर्त माने कि घड़ी की सुइयों के विपरीत इस तरीके से घूमी नब्बे डिग्री। तो नब्बे डिग्री घूमी यानी कि राइट हैंड सीधा, सॉरी लेफ्ट हैंड सीधा मुड़ गई। अब वो फिर तीन किलोमीटर चली, फिर तीन किलोमीटर चला तो बी स्थान पहुंच गई और ये इसका कॉलेज है, राधा का विद्यालय पहुंच गया बी पर, ठीक है, यहाँ पे नाइन्टी डिग्री मुड़कर। इसके बाद अब कह रहा है कि क्वेश्चन में कि उसका भाई सुबह निकला और वो छः किलोमीटर दक्षिण की ओर गया, यानी कि यहाँ से निकला और छः किलोमीटर ये दक्षिण की ओर चला गया, रमन पी पर पहुँच गया। अब इसमें कह रहे कि वो फिर दाएं मुड़ा और आठ किलोमीटर चलकर अपने कॉलेज पहुँचे। तो यहाँ पे अगर आप खड़ेंगे तो आपका मुंह अगर इधर है दक्षिण दिशा की ओर तो आपका दायां इस साइड होगा, तो आठ किलोमीटर इधर चला और अपने कॉलेज पहुँच गया। अब इसमें पूछा गया राधा का विद्यालय और कॉलेज रमन के विद्यालय के बीच का दूरी, न्यूनतम दूरी, तो इसे सीधे मिलाएंगे तो ये दूरी हमें पूछा गया है क्यू और बी का मान पूछा गया, क्यू बी का मान पूछा गया है, ठीक है।
क्यू बी का मान निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, इन दोनों को जो ये इधर छूटा इसको हम ऐसे से डैश करके आगे बढ़ाएंगे और ये एक जगह पे जाके मिलेगा तो ये क्या बन जाएगा, 90 डिग्री बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे कि हमें सी बिंदु पर मिलता है तो बी सी का मान पता है, ये तीन किलोमीटर या छः किलोमीटर, क्योंकि ये छः किलोमीटर चला तो इधर भी यहाँ से ए से लेकर सी का तक छः हो जाएगा, तो छः तीन नौ, ये टोटल कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टोटल नौ, ठीक है। अब टोटल ये नौ हो गया, यानी कि बी सी का मान नौ हो गया और क्यू सी का मान निकालेंगे तो आठ ये है, चार ये हो जाएगा, तो आठ चार बारह हो जाएगा। तो हमें बी सी और क्यू सी का मान पता चलेगा तो क्यू बी का मान हमें पता हो जाएगा, क्यों, पाइथागोरस प्रमेय लगा देंगे इसमें। देखिए पाइथागोरस प्रमेय लगाया गया है, बी क्यू बराबर B C square plus C Q square, तो यहाँ बी क्यू स्क्वायर बराबर छः तीन नौ का स्क्वायर प्लस आठ चार बारह का स्क्वायर, नौ का स्क्वायर इक्यासी, बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चौवालीस, दोनों को जोड़ेंगे दो सौ पच्चीस आएगा, इसका वर्ग लेंगे क्योंकि बी क्यू स्क्वायर है तो बी क्यू बराबर इसका वर्ग हो जाएगा दो सौ पच्चीस का पंद्रह किलोमीटर, तो आपका इसमें राइट आंसर जो हो जाएगा वो पंद्रह किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है, पंद्रह किलोमीटर हो जाएगा। इस टाइप के क्वेश्चन ऐसे लगाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो प्रतीक अपने घर से चलना शुरू करता है और उत्तर पूर्व की ओर चालीस मीटर तक जाता है। इसके बाद वह बाएं मुड़ता है, फिर चालीस मीटर चालीस मीटर चलता है, ठीक है। यानी कि अगर चलना शुरू करा उत्तर पूर्व की ओर, मान लीजिए यहाँ से, तो उत्तर पूर्व कहाँ हो जाएगा, ये पूरब होता है, ये उत्तर होता है, इसके बीच में चालीस मीटर जाता है, ये उत्तर पूर्व हो गया, ठीक है, चालीस मीटर चलता है। फिर इसके बाद वो बाएं मुड़ता है यहाँ से। अब यहाँ से अगर वो बाएं मुड़ेगा तो बाएं का होगा अपने बाएं, तो इस तरीके से बाएं मुड़ गया और कह रहा है कि बाएं मुड़ता है और फिर वो तीस किलो तीस मीटर जाता है तो तीस मीटर हो जाएगा। फिर वो बाएं मुड़ता है, फिर वो बाएं मुड़ता है चालीस मीटर, तो यहाँ से बाएं मुड़ेगा तो चालीस मीटर इस तरीके से आएगा, ठीक है। इसके बाद फिर कहता है कि वो बाएं मुड़ता है और साठ मीटर चलता है, यानी कि यहाँ से मुड़ेगा और साठ, तो ये तीस, ये तीस था ही, इसके आगे भी निकल जाता है तो यहाँ पे पहुँच जाता है, ठीक है। तो ये टोटल इधर भी तीस, इधर भी तीस, साठ मीटर हो गया। अब कह रहा है कि वो अपने घर से कितनी दूरी पर है और अपने घर से किस दिशा में है, दोनों पूछ रहा है। तो अगर हम इसमें देखेंगे तो ये प्रारंभिक बिंदु ये था, तो यहाँ से अब घर की दूरी कितनी दूरी पर है, तो तीस मीटर की दूरी पर होगा, ठीक है। इसी तरीके से मतलब चित्र से पता चल रहा है, तो तीस मीटर की दूरी पर होगा और प्रारंभिक बिंदु से कितने किस दिशा में होगा, तो ये हो गया पूर्व, ये हो गया दक्षिण, तो ये दक्षिण और पूर्व दिशा में होगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, तीस मीटर दक्षिण पूर्व, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, तीस मीटर दक्षिण पूर्व, जो कि हम इसको देख सकते हैं इस तरीके से। प्रतीक का गमन पथ है, इसमें यहाँ से चलता है, चालीस इधर जाता है, तीस इधर जाता है, चालीस इधर आता है और फिर साठ इधर चलता है, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम इसको देखेंगे तो ये कितना आ जाएगा, तीस मीटर हो जाएगा, क्योंकि तीस इधर चला तीस इधर, तभी साठ होगा। और पूरब ये हो गया, दक्षिण ये हो गया, तो इसके बीच की दिशा क्या होगी, दक्षिण पूर्व हो जाएगी। तो दक्षिण पूर्व में तीस मीटर की दूरी पर खड़ा अपने घर से, यही आपका आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, अमुदा की कॉलेज का बस का मुंह उसके कॉलेज पहुंचने पर उत्तर की ओर है, ठीक है। और अमुदा के घर से रवाना होने के बाद वो दो बार दाएं और फिर जो है कॉलेज पहुंचने के लिए जो है पहुंचने से पहले एक बार बाएं मुड़ी थी। अमुदा के घर के बस सामने वाले बस स्टॉप से रवाना होने के समय बस का मुख किस दिशा में था यह बताना है। <clears throat> देखिए इसमें अगर देखते हैं तो प्रारंभिक बिंदु जो दिया गया है वो किधर दिया गया है, तो अमुदा के कॉलेज के बस का मुंह उसके कॉलेज के पहुंचने की उत्तर दिशा, यानी कि यहाँ पर अगर खड़ा है तो उत्तर बस का मुंह इधर हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद इसमें कह रहा है कि उत्तर उत्तर की ओर अमुदा के घर से रवाना होने के बाद वो दो बार दाएं मुड़ता है, फिर कॉलेज पहुंचने से पहले एक बार बाएं मुड़ता है, ठीक है। तो इसमें अगर हम देखेंगे, देखिए तो इसमें अगर हम देखते हैं कि अमुदा के घर से रवाना होने के बाद वह दो बार दाएं मुड़ा, दाएं और फिर कॉलेज पहुंचने से पहले एक बार बाएं मुड़ी। अमुदा के घर के सामने वाले बस स्टॉप से रवाना होने के समय बस का मुख किस दिशा में था यह बताना, और कॉलेज बस का मुंह उसके कॉलेज पहुंचने पर उत्तर की ओर है, ठीक है, तो उत्तर की ओर होगा, ठीक है। इसके बाद अब अमुदा के घर से रवाना होने के बाद वह दो बार दाएं मुड़ी, तो दो बार दाएं मुड़ी तो यहाँ से मान लीजिए एक बार ये दाएं मुड़ी और एक बार ये दाएं मुड़ी, ठीक है। इस तरीके से उल्टा इसको करके लगाएंगे तो एक बार ये दाएं मुड़ेगी, इसके बाद एक बार ये दाएं मुड़ेगी। अब कॉलेज में दो बार मुड़े। अमुदा के घर के सामने वाले बस स्टॉप पर रवाना होने के समय बस का मुँह किस दिशा में था, तो बस का मुँह की अगर हम बात करेंगे तो मान लीजिए यहाँ पे प्रारंभिकता तो इधर चलेगी, तभी ये बस का मुँह किधर होगा, पश्चिम दिशा की ओर होना चाहिए, ठीक है। तभी वो जो है दो बार दाएं मुड़ के तब उत्तर दिशा की ओर उसका कॉलेज आएगा। तो इस तरीके से उल्टा भी इसको सोचा सोचा जा सकता है, इस तरीके से भी क्वेश्चन बनेगा। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बी पार्ट, पश्चिम दिशा में था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रानी अपने घर से पहले पंद्रह मीटर सामने और फिर पंद्रह मीटर दाएं चलती, उसके बाद हर बाएं मुड़ते हुए वो क्रमशः दस, पच्चीस और पच्चीस मीटर चलती है और वो अब अपने घर से कितनी दूर है, ठीक है। तो इसको देखिए करते हैं इसको चित्र के द्वारा ही। चित्र में अगर हम देखें तो देखिए रानी अपने घर से पहले पंद्रह मीटर सामने और फिर पंद्रह मीटर दाएं चलती है। तो घर से मान लीजिए प्रारंभिक पंद्रह मीटर सामने पंद्रह मीटर दाएं, इसके बाद वो हर बार बाएं मुड़ते हुए, तो हर बार बाएं मुड़ते हुए दस चली, इसके बाद बाएं मुड़े पच्चीस, फिर बाएं मुड़ी तो पच्चीस चली। अब पूछ रहा है कि यहाँ से वो कितने घर से कितनी दूर है, तो घर से कितनी दूर है, इतनी दूर है, ठीक है, जो कि कितनी दूर हो जाएगा। अब ये टोटल जो है ये पच्चीस है, यहाँ से ये पंद्रह हो जाएगा यहाँ तक, तो इधर कितना बचेगा, पच्चीस माइनस पंद्रह, तो ये दस ही बचेगा, तो दस मीटर दूर है अपने घर से, तो आपका आंसर इसमें राइट हो जाएगा दस मीटर, जो कि डी पार्ट में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लाइडर उत्तर पूर्व में जो है दस किलोमीटर उड़ता है, फिर वो नब्बे डिग्री बाईं मुड़ता है, फिर पाँच किलोमीटर उड़ता है, फिर वो चालीस डिग्री दाईं ओर मुड़ता है, फिर चालीस किलोमीटर चलता है, फिर वो एक सौ पैंतीस डिग्री बाईं ओर मुड़ता है और वो अपने किस दिशा में उड़ रहा है ये बताना है। देखिए अब इसको भी चित्र बनाएंगे, थोड़ा डिग्री डिग्री दिया गया है, तो देखिए इसमें डिग्री दिया है तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से हम देखते हैं इसको चित्र बना के हुए समझते हैं, ठीक है। देखिए क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन में लिखा है कि एक ग्लाइडर उत्तर पूर्व दिशा में 10 किलोमीटर चलता है। मान लीजिए यहाँ पे चला, यहाँ पे है ग्लाइडर, तो ये उत्तर हो गया, ठीक है, और ये पूरब हो गया, तो इसके बीच वाला जो उत्तर पूर्व दिशा हो गया 10 किलोमीटर चला इतना, यहाँ ए पर पहुँच गया 10 किलोमीटर चल के। अब वो कह रहा है कि फिर वो 90 डिग्री बाएँ, 90 मतलब उन्हें बाएँ या दाएँ 90 डिग्री ही मुड़ते हैं, तो यहाँ से अगर 90 डिग्री मुड़ेगा तो इस तरीके से मुड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये उत्तर पूर्व दिशा में है तो ये आ जाएगा उत्तर पूर्व दिशा में, उत्तर की ओर इधर सड़क के पश्चिम और उत्तर के कोने वाली दिशा में आ जाएगा और 5 किलोमीटर उड़ता है, यहाँ पे पहुँचने पर बी पर 5 किलोमीटर हो जाएगा। फिर वो फिर वो 40 डिग्री अपने दाईं ओर मुड़ता है, तो यहाँ से अगर हम इसको लंबवत करेंगे तो 40 डिग्री इस तरीके से हो जाएगा कुछ, ठीक है, यानी कि सीधा कुछ उत्तर की तरफ जाएगा। तो 40 डिग्री दाईं की ओर मुड़ता है और 10 किलोमीटर उड़ता है, 10 किलोमीटर उड़कर ये कहाँ पहुँचता है, सी डिग्री पर पहुँच जाता, सी पर पहुँच जाता है 10 किलोमीटर उड़ के, ठीक है। फिर वो कहता है कि 135 डिग्री बाईं ओर मुड़ता है। अब यहाँ पे 135 डिग्री बाईं ओर, तो पहले हम इसमें 90 मुड़ा मुड़ाएंगे, इसके बाद पैंतालीस और मुड़ा देंगे, तो इस तरीके से क्या हो जाएगा, ये पश्चिम और ये दक्षिण, पश्चिम और दक्षिण के बीच का जो दिशा होगा पश्चिम दक्षिण, उधर ये चलता है और उधर जो है मुड़ता है वो किस दिशा में उड़ रहा है, तो अब वो उड़ रहा है वो दक्षिण और पश्चिम दिशा में, ठीक है, दक्षिण और पश्चिम दिशा में इस तरीके से, क्योंकि ये पश्चिम हो गया, ये दक्षिण हो गया। अब 135 करेंगे तो देखिए पहले 90 आएगा फिर 45 आएगा, तो ये दक्षिण पश्चिम दिशा में उड़ रहा है। तो आपका आंसर इसमें सी पार्ट हो जाएगा, दक्षिण पश्चिम दिशा, ठीक है, इस तरीके निकाला था, निकाला जाना था इसमें।